हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज इस वीडियो के माध्यम से हम बात करने वाले हैं कि प्रेगनेंसी टेस्ट करने का सही तरीका और सही समय क्या होता है, क्योंकि कई फीमेल्स काफ़ी एक्साइटेड रहती हैं और काफ़ी कपल्स प्रेगनेंसी रोकने के लिए ट्राई करते हैं और वो काफ़ी एक्साइटेड रहते हैं या ट्रीटमेंट भी लेते हैं, तो सोचते हैं कि हमें जल्दी से पता चल जाए कि हम हमारी प्रेगनेंसी रुकी है या नहीं रुकी। ओके, तो आज इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि प्रेगनेंसी टेस्ट करने का सही तरीका क्या होता है और सही समय क्या होता है, जिससे कि हमें एकदम क्लियरली रिजल्ट मिले या एकदम हम ये जान सके कि हमारा टेस्ट नेगेटिव है या पॉजिटिव है। ओके, तो सबसे पहला ध्यान आपको ये देना है कि जब भी आप प्रेगनेंसी टेस्ट करें तो आप पीरियड मिस होने के एक हफ्ते के बाद में ही प्रेगनेंसी टेस्ट करें, क्योंकि कई बार फीमेल्स काफ़ी जल्दी प्रेगनेंसी टेस्ट कर लेती है जिसके कारण वो रिजल्ट सही से पता नहीं कर पाती हैं। और कई बार ऐसा होता है कि एक लाइन हमारी लाइट आती है और एक लाइन डार्क आती है। तो अगर लाइट लाइन आती है तो उसका क्या कारण होता है? उसका सबसे मेन रीज़न यही होता है कि आपने प्रेगनेंसी टेस्ट काफ़ी पहले कर लिया, क्योंकि हमारी बॉडी में एक बीटा HCG हार्मोन सीक्रेट होता है और वो सीक्रेट होने के बाद में ही हम ये जान सकते हैं, क्योंकि वो हमारे यूरिन में भी सीक्रेट होता है और ब्लड में भी होता है। तो अगर आपको पीरियड मिस होने से पहले ये जानना है कि हम प्रेग्नेंट है या नहीं है, तो आप बीटा HCG टेस्ट करवा के देख सकते हैं, क्योंकि हमारे ब्लड में सबसे पहले उसका लेवल बढ़ता है, उसके बाद में धीरे-धीरे करके यूरिन में भी उसका लेवल बढ़ने लगता है। तो जब भी आप प्रेगनेंसी टेस्ट करें तो पीरियड मिस होने के एक हफ्ते के बाद में ही प्रेगनेंसी टेस्ट करें ताकि आपको सही रिजल्ट मिले। प्रेगनेंसी टेस्ट करने का सही तरीका क्या होता है कि जब भी आप प्रेगनेंसी टेस्ट करें तो मॉर्निंग की यूरिन लें और जिस भी कंटेनर में या ढक्कन में आप यूरिन ले रहे हैं वो एकदम क्लीन यानी कि साफ होना चाहिए, सूखा होना चाहिए, वो गंदा नहीं होना चाहिए। कई बार अगर आपने जो कंटेनर लिया वो अच्छा नहीं है तो हमारे रिजल्ट उससे गलत आ सकते हैं। दूसरी बात होती है कि जब भी आप प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं तो आपकी जो किट है वो अच्छी ब्रांड की होनी चाहिए, एक्सपायर नहीं होनी चाहिए। तो जब भी आप कोई भी ब्रांड की किट खरीदें, वैसे सभी ब्रांड की किट काम करती है, ऐसा नहीं है कि प्रेगनेंसी टेस्ट करने के लिए आपको प्रेगा न्यूज़ ही होना चाहिए या आइकॉन होना चाहिए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं होता है, सभी प्रेगनेंसी कार्ड काम करती है। ओके, कई बार कुछ प्रेगनेंसी कार्ड में कुछ खराबी आ जाती है, जैसे कि अगर आपने प्रेगनेंसी टेस्ट किया और अगर उसमें एक भी लाइन शो नहीं हो रही तो इससे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कार्ड खराब है, आपको फिर से टेस्ट करने की ज़रूरत है। ओके, कई बार प्रेगनेंसी टेस्ट आपका लाइट लाइन शो होती है प्रेगनेंसी टेस्ट में, तो इसका मतलब होता है कि आपने प्रेगनेंसी टेस्ट काफ़ी पहले कर लिया है। तो प्रेगनेंसी टेस्ट करने का सही समय क्या होता है? आपने एक यूरिन की डिब्बी ली या कंटेनर लिया जिसमें यूरिन आपको कलेक्ट करना है मॉर्निंग की, ओके, क्योंकि मॉर्निंग की यूरिन में बीटा HCG हार्मोन्स का लेवल सबसे ज़्यादा होता है। ओके, फिर जब आपने यूरिन कलेक्ट कर ली, फिर उसके बाद में आपको किट को ओपन करना है। किट में आपको इस टाइप की एक स्ट्रिप मिलती है और एक यूरिन का ड्रॉपर मिलता है। अब इस किट में आपको एक गड्ढा दिखाई दे रहा है, उस गड्ढे में आपको इस ड्रॉपर से, इस ड्रॉपर में यूरिन लेना है और तीन बूंद यूरिन का उसमें डालना है जहां आपको गड्ढा दिखाई दे रहा। गड्ढे में यूरिन डालने के बाद में आपको दिखेगा कि ये पूरी पट्टी में यूरिन यहाँ से यहाँ तक चली गई है। ओके, आपको देखना है उसको। कई बार ऐसा होता है कि यूरिन आप अच्छे से डाल नहीं पाते तीन बूंद, तो आप चार बूंद भी उसमें डाल सकते हैं ताकि शुरू से आखिरी तक वो यूरिन जानी चाहिए। कई बार यूरिन बीच में ही रुक जाती है और आप सोचते हैं कि हमें रिजल्ट नहीं मिला, तो कई बार ये गलतियां भी आप कर देते हैं। तो यूरिन आखिरी तक जानी चाहिए। अगर आपको ऐसा लग रहा कि यूरिन बीच में ही ख़त्म हो गई तो आप एक दो बूंद और डाल सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती। ओके, फिर जब पूरी पट्टी में आपकी यूरिन चली जाए तब आपको पाँच मिनट तक इंतजार करना है। वैसे ही अगर आपकी प्रेगनेंसी पॉजिटिव है तो वो काफ़ी जल्दी दो मिनट्स में ही वो आपको रिजल्ट बता देती है कि नेगेटिव है या पॉजिटिव है। अगर आपकी दोनों लाइन डार्क आई है तो इसका मतलब है कि आपको प्रेगनेंसी है, और अगर आपको एक लाइन आई है यानी कि एक लाइन शो हो रही है तो इसका मतलब है कि प्रेगनेंसी नेगेटिव है। और अगर आपको कोई भी लाइन शो नहीं हो रही, दोनों ना नेगेटिव वाली ना पॉजिटिव वाली, तो आप ये समझ सकते कि किट खराब है। दूसरी बात, अगर आपको एक लाइन डार्क आती है और एक लाइन लाइट आती है तब ऐसे कंडीशन में आपको क्या करना है, तो आपको एक हफ्ते के बाद में फिर से प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखना है, तब आपकी प्रेगनेंसी टेस्ट की दोनों लाइनें डार्क आ जाएगी। ओके, तो जब भी आप प्रेगनेंसी टेस्ट करें तो ये बातें आपको कुछ ध्यान में रखना है। और ये वीडियो देखते टाइम आपके मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट्स करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।